तो रोसो रेडिमी नोट 13 स्रीज के स्मार्टफून 21 सेप्टेंबर को लाँच होने वाले हैं चाइनीज स्मार्टफून मार्केट में और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आप मैंसे काफी सलनों का कोशन आ रहा है कि यह जो स्मार्टफून से वो इंडिया में कब होगे इंडिया में क्या जो चाइनीज वैरियंट है वहीं सेम इंडिया में भी आने वाले या फिर इंडियान वैरेंट में कुछ अलग होगा तो आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर रेडिमी नोट 13 स्रीज के स्मार्टफून के इंडिया लॉंच टाइमिंग के बा कर दिये गए हैं यहाँ पर लीकर्स का यह कहना है कि इंडियान स्मार्टफून मार्केट में भी यह जो स्मार्टफून है वो लॉंच होने वाले हैं और चाइना वाले जो वैरियंट है वो इंडिया में भी आने वाले यानि सेम वैरियंट यहाँ पर इंडिया में भी लॉ लॉंच होने वाला है including India अगर बात करें इन स्मार्टफून के इंडिया लॉंच के बारे में कि यह जो स्मार्टफून है वो यहाँ पर इंडिया में कब लॉंच होंगे तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि Redmi Note 13 स्रीज के जो स्मार्टफून है वो नवंबर या फिर दिसंबर के महिने में इंडियान स्मार्टफून मार्केट में लॉंच होने वाले हैं यानि यह जो स्मार्टफून है वो सेप्टेंबर में ही लॉंच हो जाएंगे चाइना में और उसके बाद में अक्टूबर और नवंबर यानि दिवाली वगर के टाइम पर यह जो smartphone है वो यहाँ पर Indian smartphone market में हमें देखने को बल सकते हैं ऐसा पूरा chance बन रहा है और यह फिलाल एक leak है यानि launch इससे पहले भी हो सकता है हो सकता एक्टूबर में ही launch हो जाए तो वो कुछ नहीं कह सकते है official confirmation फिलाल यह एक leak है जो कि इन smartphone के launch को लेकर क्या रही है इंडिया को लेकर की basically जहाँ पर यह कहा जा रहा है कि Redmi Note 13, 13 Pro, 13 Pro Plus यह तीनो एक ही launch event में launch होने वाले हैं इंडिया में भी जो कि यह launch event नमबर या फिर December में हो सकता है कुछ ही specification के बारे बात कर लें जिस पर कहा जा रहा है कि यह smartphone इंडिया में आने वाले है तो Redmi Note 13 के लिए कहा जा रहा है कि यह जो smartphone जब इंडिया में launch होगा basically यह Redmi Note 13 का 5G variant में आपको बता रहा हूँ तो इसमें 2.4 GHz का processor होगा अब कौन सा processor है यह फिलाल अव 7S Zen 2 processor पे launch होने वाला है Indian smartphone market में और Chinese smartphone market दोनों जगों पे Qualcomm Snapdragon 7S Zen 2 जो है वो officially launch कर दिया गया है Qualcomm के तरब से इसी same chipset पे यह smartphone launch होगा साथ में Redmi Note 13 Pro Plus 5G जो smartphone है वो यहाँ पर MediaTek Diamond City 7200 Ultra के साथ में चाइना में और यहाँ पर Indian smartphone market में भी launch होने वाला है तो यह कुछ confirmation है इन smartphone के India launch और यहाँ पर इन smartphone के India details के बारे में अब यहाँ पर बात कर लें प्राइस के बारे में तो प्राइस आप क्या सकते हैं कि सारे के सारे जो variant है वो around 15 से लेकर के 30,000 के 20 तक launch हो सकते हैं Indian smartphone market में अलाकि Note series को 30,000 पर launch करने का मतलब नहीं वनता तूकि यह जो smartphone से अगर 20 तो 25,000 ही रहे तो काफी अच्छा लगता है और 30,000 की जो series है वो एक अलग flexible type की series हो जाती है और जो Redmi Note series के smartphone से वो Medran series में हमें सा launch होते हैं बाकि आपका क्या opinion है Redmi Note 13 series के India launch को लेकर के अपना opinion हमें जरूर से comment box में लिखना मत भूलना फिलाल दोस्तों यही साथ वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करना और इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को subscribe नहीं किया subscribe भी कर लेना